आज हम बात करेंगे इस वीडियो में भारत की आठवीं ऐसी बैंक जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल है और आज कौन से प्राइस में मिल रहा है, बहुत ही अट्रैक्टिव प्राइस में। ज़रूर हम जानेंगे और समझेंगे कि अगर आज हम उसमें पैसे लगाएं तो क्या returns मिल सकते हैं। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे कि कौन सा बैंक है वो। यहाँ पे देखें तो जो अभी की करंट प्राइस है वो चल रही है 153 और लो अगर देखें तो ये लो था 74 तक। यहाँ पे अगर प्रॉपरली देखें, अगर हम लोग कोविड का फॉल देखें कि कोविड कोरोना वायरस फॉल में मतलब ये तो पहले से ही नीचे चल रही है, उसमें भी अगर देखें तो ये जो था वो 75 तक नीचे गया हुआ था। एक टाइम अगर देखें तो इसका प्राइस था 820 रुपये। तो क्यों हमेशा अपने एनालिसिस, जितने भी अपने आपके stocks हैं उसको क्यों एनालिसिस करना चाहिए, ये हमको दिखाता है कि एक 820 रुपये का स्टॉक आज 153 है और हम जो बाइंग करने जा रहे हैं 153 के भाव पे सोच रहे हैं। पूरा समझेंगे कि क्यों सोच रहे हैं। यहाँ पे देखें तो सबसे जो पहला टारगेट है वो है 300 रुपये का। तो यहाँ से ऑलमोस्ट डबल होती हुई दिखती है हमको ये बैंक की प्राइस और इसके पीछे रीजंस हैं, रीज़न भी हम लोग डिस्कस करने की कोशिश करेंगे इसी वीडियो में। प्रॉपरली पहले देखें तो एक डाउन ट्रेंड है, उस डाउन ट्रेंड को प्रॉपरली एक हायर लो स्टैब्लिश किया है मंथली में। पहले हम लोग टेक्निकल चार्ट समझ रहे हैं, उसके बाद फिर फंडामेंटल समझेंगे। यहाँ पे देखें तो एक हायर लो स्टैब्लिश किया है इस लेवल पे और उसके बाद उसके बाद हम ये देख रहे हैं मंथली चार्ट, उसके बाद हम लोग वीकली चार्ट्स में अगर देखें तो वीकली चार्ट का जो ट्रेंड है वो क्या कहता है, तो वीकली चार्ट का जो ट्रेंड है वो भी प्रॉपरली पॉजिटिव हो चुका है। मतलब जो डाउन ट्रेंड था वो अप ट्रेंड में आ चुका है। यहाँ पे देखें तो एक लो बनाया, एक हाई बनाया, एक वापस हायर लो बनाया, वापस एक हायर हाई बनाया, वापस एक हायर लो बनाया। वीकली चार्ट्स पे ये दो टाइम हायर लो बना चुका है, वापस एक हायर लो यहाँ पे बनाता हुआ हमको दिख रहा है। अगर हम लोग एक रिट्रेसमेंट की बात करें कि रिट्रेसमेंट कितना लिया है यहाँ के इस लेवल्स पे, तो ये हम लोग चेक कर सकते हैं प्रॉपरली। जो रिट्रेसमेंट का लेवल है वो है प्रॉपरली 0.382% देख रहे हैं हम लोग, एक रिट्रेसमेंट लेवल लिया है और इस रिट्रेसमेंट के बाद एक हेल्दी रिट्रेसमेंट है। आने वाले टाइम में ये टारगेट अचीव होता हुआ दिखता है, मतलब टू थर्टी थ्री रुपीज़ का। उसके बाद अगर हम लोग एक साल तक अगर ये stocks में बने रहें तो ये 300 या 2 साल तक भी अगर बने रहे, क्योंकि अब ये देख सकते हैं कि एफडी के जो पैसे हैं आपके यहाँ 10 साल में डबल हो रहे हैं और यहाँ पे अगर आपने 1 लाख रुपया या 10,000 रुपया इन्वेस्टमेंट किया और वो पैसे अगर 3 साल में डबल होंगे तो आपको बहुत ही बेहतरीन 33% का रिटर्न मिला है या सालाना बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो ये चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आप बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। और मंथली डेली चार्ट्स पे देखें तो डेली चार्ट पे भी ये प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है और यहाँ पे थोड़ा सा भी एक हायर लो एस्टेब्लिश करता हुआ दिख रहा है। अगर हम लोग ईएमएस की बात करें, ईएमएस भी क्या है, तो ईएमएस भी यहाँ पे कन्विंसिंग है कि कौन-कौन से ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। कैसे कैसे ई एम अभी यहाँ पे अगर हम लोग प्रॉपरली देखें तो कौन कौन से ई एम ए अभी सपोर्ट कर रहे हैं, आर एस आई क्या है, सब कुछ देख सकते हैं। यहाँ पे देखें तो ऑलरेडी फिफ्टी एम ए के ऊपर आ चुका है डेली बेसिस पे, this is a good sign. उसी के बाद वीकली चार्ट्स में देखें तो वीकली चार्ट्स में भी एक प्रॉपरली फिफ्टी एम ए के ऊपर ट्रेड कर रहा है, this is a good sign. और यहाँ पे अगर वी मंथली चार्ट में देखें तो मंथली चार्ट में फिफ्टी एम ए के नज़दीक में भी ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे अगर हम लोग देखें आर एस आई का लेवल तो आर एस आई यहाँ फिफ्टी सिक्स है वीकली बेसिस पे, और डेली बेसिस पे देखें तो फिफ्टी वन है। तो फिफ्टी के ऊपर भी आर एस आई अच्छा माना जाता है, ख़राब नहीं माना जाता। देखते हैं यहाँ से क्या होता है आगे के टाइम। और उसके बाद देखते हैं हम लोग कि कंपनी कितनी बड़ी है। जो बैंक है वो है पच्चीस हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ की, जो बुक वैल्यू है वो है दो सौ पचास रुपये। हमको below below to book value, मतलब सोच सकते हैं आप दो सौ पचास रुपये की बैंक हमको वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ में मिल रही है, एक बिलो बुक वैल्यू और एक लो पी। आप ये देख सकते हैं कि पी रेशो कितना है। एक प्रॉफिटेबल बैंक जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन करती है उसका एट सेवेंटी आठ का पी, मतलब नौ का पी आप कह सकते हैं, और जो बुक वैल्यू है उसके भी नीचे मिल रही है। जो डेप्ट है, हम लोग डेट टू इक्विटी रेशो नहीं देखते हैं बैंकिंग में, क्योंकि जो डिपॉजिट होता है वो उनके लिए डेप्ट माना जाता है। यहाँ पे अगर हम लोग नीचे आके देखें, यहाँ पे देख सकते हैं बुक वैल्यू टू फिफ्टी रुपीज़, और अगर थोड़ा सा नीचे आए, थोड़ा सा नीचे आए तो कंसर्न क्या है इसमें, ये सब दिख सकते हैं हमको। स्टॉक जो है वो पॉइंट सिक्स पॉइंट, मतलब ये देख सकते हैं आधे के नज़दीक में ट्रेड कर रहा है। जो सी ए जी आर है वो ट्वेंटी फाइव का है लास्ट पाँच साल में। बहुत सी दिक्कतें हैं बैंक में अभी, मगर बहुत फेयर प्राइस में मिल रहा है, इसीलिए ऐसा लगता है कि हम लोग बाइंग कर सकते हैं। नेट प्रॉफिट अगर देखें तो क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे तो एक हज़ार एक सौ छियानवे crore, one thousand one ninety six crore का मार्च क्वार्टर में प्रॉफिट रिपोर्ट किया है बैंक ने। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो लास्ट ईयर में नुकसान था मार्च में, मगर यहाँ पे अगर देखें तो दो हज़ार आठ सौ इक्यावन crore, two thousand eight ninety one crore का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है बैंक ने इस क्वार्टर में। तो ये ज़्यादा करके जो प्राइजेज हैं ये लॉस प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट उसके वजह से हैं, और इसकी वजह से ये प्राइजेस बहुत ऊपर ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रही हैं। बोरोविंग धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, मतलब जो डिपॉजिटर्स हैं वो कम, वो बैंक में डिपॉजिट अपना बढ़ाते जा रहे हैं, this is a good sign. उसी के साथ, उसी के साथ आप ये देख सकते हैं कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अभी थोड़ा सा नेगेटिव है। प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो 69 की है अभी, यहाँ पे चेक कर सकते हैं, पहले जो 72 थी। एफ आई एस की जो होल्डिंग है इसमें बड़ी है लास्ट दो क्वार्टर से, पहले ये दो था और अभी देखिए एग्रेसिवली बड़ी है, मैं कहूँ दो दो परसेंट बढ़ाया है। डी I S की भी होल्डिंग यहाँ पे बड़ी है, पहले आठ था, नौ था, यहाँ पे बारह हुआ और यहाँ पे ये एक्चुअली साढ़े बारह हो चुका है। पब्लिक जो होल्डिंग है वो कम हो रही है। हमेशा ऐसा होता है कि जब प्रॉफिट होता है, मतलब जब प्रॉफिटेबल कंपनी होता है तो पब्लिक होल्डिंग कम हो जाती है। यहाँ पे अगर हम लोग देखें कि केनरा, केनरा बैंक का शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है, बाकी भी चीज़ें, बहुत सी चीज़ें हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे। प्रमोटर्स की होल्डिंग क्या है, हर चीज़ हम लोग यहाँ पे प्रॉपरली देख सकते हैं। मगर मेन जो चीज़ है वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि जो फोरकास्ट है, जो एनालिसिस लोग ने फोरकास्ट किया है वो फिफ्टी फिफ्टी पे है इस पर, या फिफ्टी परसेंट लोग कह रहे हैं कि ऐसे चौदह जन ने अनाल, अनाल रिसर्च किया है इसके बारे में और चौदह जन में से पचास परसेंट लोग कहते हैं बाइंग कर सकते हैं, पचास परसेंट लोग रिकमेंड करते हैं नहीं बाइंग का। तो हम ज़रूर इस कम, इस बैंक को कोशिश करेंगे कि आप थोड़ा सा ऐड करें अपने फंड में, अपने Financial advisor से पूछने के बाद। अधिक जानकारी के लिए आप हमें भी फ़ोन कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में समझा पा रहे हैं, बता पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। ये बैंक है केनरा बैंक, तो ज़रूर आप भी अपने लेवल पे स्टडी करें और इस Video को शेयर करें कि लोग भी समझ सकें कि केनरा बैंक एक प्रॉफिटेबल बैंक आज बहुत ही लो PE पे अवेलेबल है। हम लोग कल एक Video डिस्कस करेंगे, बहुत ही प्रॉफिटेबल बैंक जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन करती है, सिर्फ साढ़े पाँच के PE पे मिल रहा है और वो भी एक प्रॉफिटेबल बैंक है और वो सातवें नंबर पे आता है प्रॉफिट रिपोर्ट करने में, मतलब केनरा बैंक से भी ऊपर है प्रॉफिट रिपोर्टिंग में और लो PE पे, मतलब केनरा बैंक से भी लो पी मतलब छः के PE पे मिल रहा है। तो ज़रूर वो Video को आप देखना शाम आठ बजे।